Mainpuri Lok Sabha seat पर होने वाले उपचुनाव में Samajwadi Party और Bharatiya Janata Party के बीच सीधा मुकाबला है। चुनाव में Dalit voters अहम भूमिका निभा सकते हैं, क्योंकि Bahujan Samaj Party और Congress ने इस बार अपने उम्मीदवार नहीं उतारे हैं। यही वजह है कि सपा और BJP दोनों दलित मतदाताओं को लुभाने में लगे हैं। ऐसा माना जा रहा है कि BJP Mainpuri में Dalit voters तक पहुंचने के लिए तीन दिवसीय अभियान चलाने की योजना बना रही है, जिसकी शुरुआत 24 नवंबर से होगी। Mainpuri उपचुनाव में Dalit voters को साधने में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव भी लगे हैं और उन्होंने करहल विधानसभा क्षेत्र में दलित महिला राजकुमारी रावल के हाथों से सपा कार्यालय का उद्घाटन कराया। बताया जा रहा है कि राजकुमारी अनुसूचित जाति समुदाय से आती हैं और इलाके में काफी एक्टिव हैं। राजकुमारी करहल नगर पंचायत के निकाय चुनाव में चेयरमैन पद के लिए Samajwadi Party के खिलाफ दो बार चुनाव लड़ चुकी हैं, लेकिन उन्हें एक बार भी जीत नहीं मिल सकी है। वहीं मायावती की Bahujan Samaj Party ने Mainpuri से एक बार भी जीत दर्ज नहीं की है, लेकिन उसका औसत वोट प्रतिशत करीब 16 फीसदी रहा है। बसपा की गैर मौजूदगी में ये वोट काफी अहम है, क्योंकि पिछले चुनाव में मुलायम सिंह यादव और BJP प्रत्याशी के जीत का अंतर करीब चौरानवे हजार था। बता दें कि Mainpuri में Dalit voters की संख्या करीब दो लाख है, जिनमें से जाटव मतदाता एक दशमलव दो लाख है। इसके अलावा कटरिया समाज के मतदाता साठ हजार हैं और अन्य दलित मतदाताओं की संख्या बीस हजार है। अखिलेश यादव ने सपा के गढ़ को बचाने के लिए Mainpuri उपचुनाव में पत्नी Dimple Yadav को मैदान में उतारा है। वहीं BJP ने RaghurajShakya को टिकट दिया है। बता दें कि पिछले महीने मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद Mainpuri सीट खाली हुई थी और इस पर 5 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे, जबकि 8 दिसंबर को मतों की गणना होगी।